पिछले एक साल से भारत के दुश्मन चाहे दुनिया के किसी भी कोने में छिपे हों, चुन चुनकर मारे जा रहे हैं। मारे जाने वालों की लिस्ट में खालिस्तान समर्थक अलगाववादी, कश्मीर में आतंक फैलाने वाले आतंकी संगठनों के आका और विदेशों में भारत विरोधी गतिविधियां करने वाले लोग शामिल हैं। उन सभी की मौत का राज क्या है, अभी तक किसी को कुछ पता नहीं चल पाया है। तो क्या भारत की खुफिया एजेंसी रॉ यानी RAW ने अब इजराइल की Mossad की तर्ज पर काम करना शुरू कर दिया है? ऐसे में यह सवाल भी उठता है कि भारत में हुए सबसे बड़े आतंकी हमले यानी मुंबई के 26/11 हमले के बाद भी जब research and analysis wing RAW ने कुछ नहीं किया था, तो अब ऐसा क्या हुआ है कि भारत की खुफिया एजेंसियां अपने दुश्मनों को टारगेट करना शुरू कर दी हैं। नेपाल हो या इंग्लैंड या फिर कनाडा और अमेरिका और फिर चाहे पाकिस्तान, एक एक कर सब ढेर हो रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज राजपूत और आप देख रहे हैं Final Assault, रक्षा, सुरक्षा, सामरिक मामलों और जियोपॉलिटिक्स पर आधारित देश का पहला डिजिटल प्लेटफॉर्म। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आखिर तक आपको देखना पड़ेगा। पिछले महीने यानी 16 जून को कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया में एक गुरुद्वारे के बाहर हरदीप सिंह निज्जर नाम के एक शख्स की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। शुरुआत में ये एक सामान्य लॉ एंड ऑर्डर की घटना लगी, लेकिन जब निज्जर का बैकग्राउंड चेक किया गया तो पता चला कि वो खालिस्तान टाइगर फोर्स का चीफ था। खबर तो यहां तक आई कि निज्जर खालिस्तानी आतंकियों को गन ट्रेनिंग भी देता था। जैसा हम जानते हैं कि खालिस्तान एक अलगाववादी आंदोलन है जो पंजाब को धर्म के आधार पर अलग देश बनाने की मांग कर रहा है। 80 और 90 के दशक में खालिस्तान समर्थक आतंकवाद और पाकिस्तान के चलते पंजाब की बेहद बुरी गत हो गई थी। सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस एजेंसियों की कड़ी मशक्कत और राजनीतिक हस्तक्षेप के बाद ही वहां शांति बहाली हुई है। लेकिन विदेशों में छिपे खालिस्तान समर्थक एक बार फिर से पंजाब में आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इस बार भारत की खुफिया एजेंसियों ने ठान लिया है कि ऐसा कतई नहीं होने दिया जाएगा। दरअसल निज्जर अकेला खालिस्तानी समर्थक नहीं है जो पिछले एक साल में ढेर किया गया है। निज्जर को 19 जून को लुढ़काया गया था। उससे ठीक 3 दिन पहले यानी 16 जून को इंग्लैंड के एक अस्पताल में दूसरे खालिस्तानी आतंकी अवतार सिंह खांडा की रहस्यमय परिस्थितियों में मौत हो गई थी। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक खांडा को जहर देकर मारा गया है और कुछ ने बताया कि वो कैंसर से पीड़ित था। मरने की हकीकत कुछ भी हो, लेकिन खांडा जब तक जिंदा था तो इंग्लैंड में रहकर भारत विरोधी गतिविधियों में शामिल रहता था। वो प्रतिबंधित संगठन खालिस्तान लिबरेशन फोर्स का सरगना भी था। खुफिया एजेंसियों की फाइलों में वो एक बम एक्सपोर्ट के तौर पर कुख्यात था। लेकिन उसका सबसे बड़ा जुर्म यह था कि वो इसी साल मार्च के महीने में लंदन में भारतीय हाई कमीशन यानी उच्चायोग की बिल्डिंग पर लगे तिरंगे को उतरने की साजिश में शामिल था। लेकिन सभी को सबसे बड़ा झटका उस वक्त लगा जब पाकिस्तान में घुसकर खालिस्तान कमांडो फोर्स के चीफ परमजीत सिंह पंजवार को सरेरा गोली से भून दिया गया था।
तब जाकर लोगों को पता चला कि हमारे देश की खुफिया एजेंसियों के डीप एसेट दुश्मन देश में भी मौजूद हैं। हैरानी इसलिए भी ज़्यादा होती है क्योंकि जब देश में सबसे बड़ा आतंकी हमला हुआ था, यानी कि मुंबई का 26/11, 26/11, उस वक्त भी भारत ने कोई बड़ी कार्रवाई नहीं की थी। उस वक्त साफ था कि मुंबई में टेरर अटैक की पूरी साजिश पाकिस्तान में रची गई थी। इसके बावजूद कोई बदला नहीं लिया गया। तो वैसा क्या बदल गया है कि क्रैक टीम एक के बाद एक आतंकियों को मौत के घाट उतार रही है? इसका पहला कारण यह है कि देश की सुरक्षा की बागडोर NSA Ajit Doval के हाथों में है। खुफिया एजेंसियों से जुड़े विशेषज्ञों की माने तो इसी साल मार्च के महीने में लंदन स्थित भारत उच्चायोग के दफ्तर में तिरंगे को उतारे जाने की घटना के बाद पानी सर के ऊपर से निकल गया। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल इस तरह की घटना को देखकर चुप बैठने वाले नहीं थे। ऐसे में विदेश में बैठकर भारत विरोधी गतिविधियों में शामिल होने वाले असामाजिक तत्वों के खिलाफ कोई ना कोई कार्रवाई तय थी। देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसी एनआईए ने लंदन की घटना में एफआईआर दर्ज की और घटना की सीसीटीवी जारी कर खालिस्तान समर्थकों की पहचान की अपील की। एफआईआर में तीन मास्टरमाइंड का नाम भी दर्ज किया गया। एक मास्टरमाइंड था अवतार सिंह खांडा, जिसकी 16 जून को इंग्लैंड के अस्पताल में रहस्यमय परिस्थितियों में मौत हो गई थी। उसकी मौत एफआईआर रजिस्टर होने के करीब तीन दिन के भीतर ही हो गई थी। NSA Ajit Doval के साथ साथ अब भारत एक शक्तिशाली देश भी बन चुका है। एक समय ऐसा था जब अमेरिका के राजदूत अगर भारत के प्रधानमंत्री को फ़ोन करते थे तो भारत जो भी कोई बड़े निर्णय लेने वाला होता था, चाहे फिर वो देश हित में ही क्यों ना हो, उसे बदलना पड़ता था। लेकिन अब परिस्थितियां बदल चुकी हैं। अब देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार है, ऐसी राजनीतिक हस्ती जिसका डंका पूरी दुनिया में बजता है। अमेरिका के राष्ट्रपति जिन्हें व्हाइट हाउस में स्टेट गेस्ट के तौर पर निमंत्रण देते हैं और जिनका ऑटोग्राफ लेने के लिए अमेरिका के सांसदों में होड़ मच जाती है। रॉ यानी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग में काम कर चुके रिटायर्ड ऑफिसर बताते हैं कि ऐसा नहीं है कि देश की खुफिया एजेंसियों के पास covert ऑपरेशन की क्षमता पहले नहीं थी। फर्क सिर्फ इतना है कि पहले विदेशों में इस तरह के ऑपरेशंस करने की इजाज़त नहीं मिलती थी। लेकिन आज भारत इंग्लैंड और कनाडा जैसे देशों से भी, यानी विकसित देशों से भी कहीं ज़्यादा पावरफुल बन चुका है। ऐसे में सरकार की तरफ से देश की सुरक्षा और देश हित में काम करने के लिए इंटेलिजेंस एजेंसियों को पूरी तरह छूट मिली हुई है। पिछले एक साल में विदेशों में भारत के covert ऑपरेशन देखेंगे तो पता चलेगा कि देश के जिन दुश्मनों को चुन-चुन कर मारा गया है उसमें सिर्फ खालिस्तान समर्थक ही नहीं है, बल्कि कश्मीर में आतंकी फैक्ट्री चलाने वालों से लेकर प्लेन हाईजैकिंग और 80 के दशक में ब्लास्ट करने वाले आतंकी भी हिट लिस्ट में शामिल थे। इन दुश्मनों को इंग्लैंड, कनाडा और अमेरिका में ही नहीं ढूंढकर मौत के घाट उतारा गया है, बल्कि अफगानिस्तान, नेपाल और दुश्मन देश पाकिस्तान तक में ढूंढ निकाला गया।
इसमें सबसे पहला और सबसे बड़ा नाम था जहूर मिस्त्री का, जिसे कराची में सरेरा सिर में गोली मारकर ढेर किया गया। ये जहूर मिस्त्री कोई और नहीं बल्कि 1999 में इंडियन एयरलाइंस के आईसी 814 प्लेन को हाईजैक करने में शामिल था। इसने अपने साथियों के साथ काठमांडू से दिल्ली आ रही फ्लाइट करने केवल अपहरण किया था, बल्कि प्लेन में बैठे एक यात्री रुपेन कत्याल का गला काटकर हत्या की थी, ताकि भारत सरकार को डराया धमकाया जा सके। जैसे हम जानते हैं कि जहूर मिस्त्री और उसके साथी प्लेन को अफगानिस्तान के कंधार ले गए थे और फिर भारत की जेल में बंद तीन बड़े आतंकियों की रिहाई के बदले ही प्लेन और यात्रियों को छोड़ा गया था। इस घटना से भारत के सिक्योरिटी सिस्टम में फॉल्ट लाइन तो उजागर हुई ही थी, साथ ही पूरी दुनिया में भारत की छवि एक कमजोर देश के तौर पर बन गई थी। आईसी 814 की हाईजैकिंग के दौरान NSA Ajit Doval उस वक्त इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी आईबी में ज्वाइंट डायरेक्टर के पद पर तैनात थे और खुद तत्कालीन विदेश मंत्री जसवंत सिंह के साथ रिहा किए गए तीनों आतंकियों को कंधार लेकर गए थे। ठीक ऐसे ही 1985 में एयर इंडिया की फ्लाइट को बम से उड़ाने वाले एक आतंकी रिपुदमन सिंह मलिक को पिछले साल जुलाई में कनाडा में मौत के घाट उतार दिया गया। रिपुदमन की उम्र उस वक्त 75 साल थी और खालिस्तानी संगठन बब्बर खालसा से वो जुड़ा हुआ था। ऐसे ही इसी साल फरवरी में पाकिस्तान के रावलपिंडी में हिजबुल मुजाहिदीन के ऑपरेशनल कमांडर बशीर अहमद पीर को बाइक सवार हमलावरों ने मौत के घाट उतार दिया। बशीर जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा का रहने वाला था और आतंकी संगठन हिजबुल यानी एचएम के आतंकियों के लिए पाकिस्तान में मिलिट्री ट्रेनिंग दिलाने का काम करता था। इसके अलावा आतंकियों को एलओसी पार कराने की जिम्मेदारी भी बशीर के पास थी। ठीक वैसे ही जम्मू कश्मीर के एक दूसरे आतंकी संगठन अल बद्र के कमांडर सैयद खालिद रजा को भी फरवरी के महीने में, इसी साल फरवरी के महीने में कराची में दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। पिछले साल नवंबर में ही पाकिस्तान में ही एक दूसरे खालिस्तानी आतंकी हरविंदर सिंह संधू की ड्रग्स की ओवरडोज से मौत हो गई थी। वर्ष 2021 में पंजाब पुलिस के मुख्यालय पर रॉकेट लॉन्चर से हुए हमले में संधू उर्फ रिंदा का नाम सबसे पहले आया था। हमले के वक्त ये कहा जा रहा है कि रिंदा मुख्य हमलावर के साथ वीडियो कॉलिंग पर था। इसके अलावा हिट लिस्ट लंबी है जिन्हें अफगानिस्तान और नेपाल तक में मारा गया है। लेकिन सवाल ये खड़ा होता है कि खुफिया एजेंसियां ये काम कैसे करती हैं? क्या R A W, RAW agent विदेश में जाकर देश के दुश्मनों को न्यूट्रलाइज करते हैं? इस बारे में मैंने खुद रॉ के पूर्व अधिकारियों से बात की तो उन्होंने साफ कर दिया है कि भारत अपने कमांडो विदेश में भेजकर ये काम नहीं करता है और ना ही कोई ऐसी क्रैक टीम बनाई गई है जैसा हॉलीवुड और जेम्स बॉन्ड की फिल्मों में हम देखते हैं। फिर कैसे किया जाता है? रॉ के अधिकारी ज़्यादा तो कुछ नहीं बताते, लेकिन इतना जरूर बताते हैं कि विदेशों में ऐसा काम करने वाले लोग मिल जाते हैं।
लेकिन सच्चाई ये है कि अब भारत के दुश्मन विदेशों में भी शरण तो दूर छिप नहीं पाएंगे। यही वजह है कि पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई भी आजकल सकते में है और रॉ का नाम अचानक से एक बेहद ही खतरनाक इंटेलिजेंस एजेंसी के तौर पर उभर कर सामने आया है। ठीक इजराइल की Mossad की तरह, जो अपने दुश्मनों को टारगेट करने के लिए सालों साल तक इंतजार जरूर करती है, लेकिन छोड़ती नहीं है। क्या भारत कभी इस तरह की टारगेट किलिंग को लेकर कोई जवाब देगा? तो इसका जवाब है बिल्कुल साफ नहीं, क्योंकि इंटेलिजेंस एजेंसियों का जो काम होता है इसको लेकर ना तो कोई आधिकारिक जवाब कभी मिलता है और ना ही कभी कोई इसके बारे में खुलकर बात करता है। हाँ, 25-30 साल बाद कभी कोई रिकॉर्ड सार्वजनिक होता है या आई बी सेवेंटी वन जैसी हिंदी फिल्म बनती है, तब जाकर ऐसे ऑपरेशन की हकीकत सामने आती है। आज का वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको एक ज़रूरी बात बताना चाहता हूं कि कुछ दिन पहले खबर आई थी कि खालिस्तान का एक बड़ा समर्थक और सिख फॉर जस्टिस नाम के प्रतिबंधित संगठन को चलाने वाले गुरपतवंत सिंह पन्नू के अमेरिका में एक रोड एक्सीडेंट में मारे जाने की खबर आई थी। हालांकि बाद में ये खबर गलत साबित हुई। सोशल मीडिया पर इस एक्सीडेंट की तस्वीरें भी वायरल हुई थी। ऐसे में ये माना जा सकता है कि या तो खबर गलत थी या ऐसा तो नहीं था कि पन्नू रोड एक्सीडेंट में बच गया हो और फिर बचने के बाद उसने सोशल मीडिया पर अपना वीडियो मैसेज जारी किया हो। धन्यवाद। जय हिंद।